है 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 हलो बच्चों कैसे हैं आप आपको याद होगा पिछली क्लास में मैंने आपको यहां पर छूड़ा था वही बाते एसेट्स हमारा जिसका बेनिफिट आपको फ्यूचर में यहां पर लेना है एक्स्विंस जिसका बेनिफिट ले चुका चाहे पेमेंट हुआ यह बाते मैंने आपको पिछली क्लास में बताए थी आज हम इस बात को आगे बढ़ाने के बाद इस बात को समझने के पाद फिर मैं मैं आपके पास आऊंगा आज हम लाइबिलेटी कैपिटल और इंकम यानि तो मैं अभी इसको छोड़ूँगा अभी कहानी यहां पे खतम नहीं हुई थी पिछली क्लास में और इसको मैं कॉंटिन्यू करता हूं ठीक है ना सुने मेरी बात मैंने आपको पिछली क्लास में कहा था कि मानलो आपने जो आपका इंपलोई है अगर उस इंपलोई का हमने पेमेंट कर दिया और आगे कोई हिसाव नहीं रहा है तो हम उसके नाम को रिकॉर्ड नहीं करते हैं और बागी बात है अब मैं आपको समझाता हूं बच्छे क्या निकल कर आगा देहां दिए यहां पर मेरे साथ सुनेंगे आप मेरे साथ सुनेंगे यहां पर आज फिर से मेरे बच्छी एपरिल का यह महिना चलताया है यह यह परिल का मैं मिस्टर एह आपका एक एक इंप्लोई हुँ आपके पास काम करता हूं मैं आपके पास क्या थ्यांसे बात मएने मेरे सुने के बोला कि टाटा भीया टाटा भीया हमने पूरे मेरे काम क्या मेरे सैली पे करो ना हमने कहा कि पूरे मेरे काम क्या मेरे सैली पे करो ना तो आपने कहा ध्यान से सुनना इस वर क्या हुआ आपने कहा कि ठीक है मैं आपको पे करता हूं चलो मैं तोड़ा एक से पीछे चलता पिछली class को link करते हुए आपने कहा कि ठीक है मैं pay करता हूँ तो जरह बताओ आपने क्या pay किया था cash cash कितना pay किया था मान लो आपका 10,000 cash क्या आपका है जी एक assets है और इस payment के पीछे का reason आपने क्या record किया था expense जरह बताओ उस expense का नाम आपने क्या लिखा था sir employee को हम salary पे करते हैं salary और कितने से record किया आपने 10,000 यह किया था ना बताओ entry क्या पास हुआ था expense का बढ़ना हम क्या करेंगे debit करेंगे और assets का घटना क्या करेंगे क्रेड करेंगे तो बताओ यह entry क्या बन गया था आपने entry में लिखा salary अकाउंट डेबिटेट है जो आपका expense से बढ़ना डेबिट होगा तो आपने salary को 10,000 से डेबिट किया और मेरे पच्छे कैश्च जो आपका चला गया assets कम हो गया यानिकि तो कैश्च एकाउंट हम इसे क्रेड करेंगे amount कितना आपका हो गया 10,000 यह entry मैंने पिछली क्लास में बताई थी और मैंने कहा था कि देखो यह जो Mr. A है नमस्टर ए जो है हम लोग अपनी entry में यहां पर इसका नाम यहां पर record नहीं करेंगे क्यों record नहीं करेंगे क्योंकि अब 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 इन से अब या कह दो Mr. A से कोई कोई आपका लेना देना नहीं लेना देना नहीं बताओ जरा अब क्यों लेना देना जी हमने आपसे बेनिफिट ले लिया और हमने आपको पेमेंट कर दिया हमने आपसे बेनिफिट ले लिया और हमने अगर आपको पेमेंट किया तो आपके नाम को अब बुक में क्यों रिकॉर्ड करूगा क्यों रिकॉर्ड करूगा जिना बताओ आप ही बताओ आप छोड़ो मत पिश्वास्कुर मेरे उपर में आप मुझे बताओ जब किसी दुकान में आप जाते हो और दुकान से समान को परशेज करने के बाद दुकान से समान परशेज करने के बाद अगर म समान ले लिया और पेमिट कर दिया आपने सर्विसेज ले लिया पेमिट कर दिया तो क्या उस आदमी के नाम से को तब रिकॉरड करूँ गा, जब उस आदमी से कि अभी आगे आने वाले समय में कुछ लेंदिन करना है अगर आप दुकान से समान लेकर आते हैं और क्रेट पे लेकर आते हैं क्रेट पे कि हाँ भी आ ठीक है समान देदो हम बाद में पेमिन्ट करेंगे तो आपको अपने घर में उस दुकंदार का नाम लिखना पड़ता है कि हाँ जी मुझे इनका पेमेंट करना है लेकि जब पेमेंट कर दिया तो फिर कौन सा वास्ता कौन सा रिष्टा क्यों फिर दुबारा आपका चेहरा देखूंगा क्यों आपके नाम को याद रखूंगा हाँ तब रखना पड़ जाता है जब आगे अभी कोई लेंदेन हमें करना है मिर बच्चे इस केस में यानि के अभी तक सारे केस में मिस्टर एज़ आपका इंप्लोई है हमने उसे काम लिया हमने काम लिया जी एक्स्पेंस हो गया और हमने पेमेंट किया हम उसके नाम को रिकौर्ड नहीं करेंगे लेकिन लेकिन आज मकसद ये बताना नहीं है आज मकसद example number two में आपको लेके आना है सुनो जड़ा बताओ कौन सा महिना चल रहा हमारे example में अपरिल का आप बताओ कौन हो तो सरहम टाटा के अकाउंटेंट है ये लो मैंने आपका चेहरा बनाया इतना प्यारा आपका चेहरा दिख रहा है ना आपका चेहरा मैं कौन हूँ आपका एक employee में नाम Mr. A है मेरे बची मैं आपका employee देखो अब मैं बात को कैसे change करूँगा सुनो जड़ा सुनो जड़ा मैंने पूरे महिने आपके पास काम किया पूरे महिने काम किया कि पूरे महिने काम करने के वाद मेरे बच्के मैं आNew में आया बोला Tata भया टा-टा भया पूरे में काम किया मेरी Selly पेकरो moments मैरी अमेरे मेरे काम किया है मेरे बच्छे आप ने कहा कि देखो Mr A आपने force कुछ दिनों के बाद आना मैं आपका पैमिन्ट कर दूंगा कुछ दिनों के बाद आज नहीं करूंगा मैंने काम तो कर लिया यहाँ पर आपको एक entry पास करना है ज़िना बताओ आप यहाँ पर अपना expense record करोगे कि नहीं करोगे मुझे स्वेटना बताओ कि अगर मालो मैंने पूरे मैंने काम किया end में आके बोला कि काम किया मेरी पेकरो आपने कहा सर काम किया ठीक है पड़ अभी पैसे नहीं है कुछ दिनों के बाद आपको पेमेंट कर दूँगा मुझे बता इस दिन पर आपका एकस्पेंस रिकॉर्ड होगा की नहीं होगा बोलो बोलो मैं मैं पढ़ रहा हूं आपके दिमाग को सर सर एकस्पेंस रिकॉर्ड नहीं होगा सर क्यों नहीं होगा जी सर क्योंकि पेमेंट ही नहीं किया अरे पेमेंट करूंगा तब तो एकस्पेंस होगा सर हमने तो बच्पन लिया कि नहीं लिया कि बताओ आपने मेरा एपरिल के महीने में बेनफिट लिया कि नहीं लिया सर्क बेनफिट तो ले चुके हैं आप मेरा सर्विसेज ले चुके बच्चे और अगर आप मेरा बेनफिट ले चुके हैं तो आपका एक्सपेंस हो चुका है एक्सपेंस हो चु record करोगे the expense हो चुका है accounts कहता है ऑगर आपने benefit ले लिया तो expense हो चुका है चाहे payment हो चाहे payment ना हो तो ऊक्राफrones आपने payment नहीं किया मांता हूँ अपका expense हो चुका क्योंकि यह benefit ले चुके expense record हो शुके on ख़ीक है आपने accounts expense record कर दिया क्या आपने पेमेंट किया किया क्या आपने इस तेन था हुजन का जो आपका एक्सपेंस हुआ क्या आपने इसके बदल में पेमेंट किया क्या नहीं हमने पेमेंट नहीं किया अगर आपने पेमेंट नहीं किया तो में बच्चे आपके उपर में एक obligation create हो जाएगा obligation create हो जाएगा कि मुझे payment करना है payment करना है और मेरे बच्चे क्योंकि अभी तक आपने payment नहीं किया आपको payment करना है तो उस case में अब आपके उपर में तेन थाउजन की यहां पर एक liability create होगी है लाविटी क्रेट होगी क्यों जी क्योंकि हमने कहा ता पिछली क्लास में याद किजिए कि obligation जब भी आपके उपर आएगा तो obligation accounts में liability के नाम से रिकॉर्ड किया जाएगा वर बच्चे आपका expense हो गया क्योंकि आप मेरा benefit ले चुके हैं अगर आप payment कर दिये होते तो आपके पास से cash चला जाता क्योंकि आपने payment नहीं किया तो आपके पास एक liability record करनी पड़ेंगी और हाँ अब इनका नाम हमें यहां पर रिकॉर्ड करना होगा Mr. A क्योंकि हमें payment करना आपको यहां तो पेमेंट कर दिया तो फिर आपके नाम को क्यों रिकॉर्ड करूंगा लेकिन यहां क्योंकि मैंने अभी तक आपको करो entry में यह दख़ए आब अब आपको पहले यह आप जैसे हमने इन तो नों के बाद में आपको बारे में हमने आपको यह बताया था बने बच्चे अब मैं इसको हटा के ध्यांदना benefit लेना expense होता है यह मैटर नहीं करता पेमेंट हुआ चाहे पेमेंट नहीं हुआ यहां पेमेंट हुआ नहीं फिर भी expense record होगा क्योंकि आप benefit ले चुके हैं मुझे अभी इसको मिटाना है अब मुझे इसकी कोई खास requirement नजर नहीं आती पांच वर्ड में एक तो आपका assets expense हो गया जो बाकी के नाम बज़ गये उसमें एक बज़ गया आपका capital capital एक बज़ गया आपका यहां पर liability और एक बज़ गया आपका यहां पर revenue यापने जो कमाएं पर बच्चे इनके साथ इनके साथ जब हम बाते करते हैं सुनो मेरे बात इनके साथ जो बाते करते हैं और आप रटना नहीं इसका भी सिंपल तरीका बताऊंगा आपको याद क करने का बस थोड़ा साबर करना मेरे साथ पता है अगर इनका बता इन दोनों का बढ़ना क्या हुआ था डेविट इन तीन नामों में से कोई भी चीज अगर आपका इनक्रीज होता है इन में से कोई भी चीज अगर आपका इनक्रीज हो गया तो बच्चे आप इसको करोगे credit ठीक उल्टा ठीक इनका उल्टा यहां पर जाएगा capital liability revenue कोई भी capital होगा लबिटी होगा revenue होगा इनमें से कुछ भी पढ़ा तो क्या करेंगे credit और इनमें से कुछ भी कुछ भी अगर आपका decrease हो गया लिख लो आप मेरे साथ यहां पर तो आप इसे क्या करेंगे क्यों होता है कुछ नहीं बचे यह जैसे आप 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 आपको यह नाम दिया गया है कि जैसे इन दोनों का बढ़ना हम डेविट कह दे तो उसी तरीके से अकाउंटिंग को प्रोपर रूप में लाने के लिए इनका बढ़ना ठीक उल्टा यहां डेविट हो जाएगा और घटना क्रेट तो यहां पर डेविट हो जाएगा रिजन आप चिंता नहीं करना थोड़ा मैंने कहा है पेशन सकना यह बाते आपको याद नहीं करने में एक छोटा सा ट्रिक बताऊंगा जिसे हमेशा के लिए बाते आपके दिमाग में याद हो जाएंगी फिलहाल बस आप इतनी बाते कर लो कि इनमें से कोई भी चीज बढ बताना चाहता हूं यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो सेलरी यानि की एक्स्पेंस बढ़ रहा है जरा बताओ एक्स्पेंस का पढ़ना क्या होगा डेविट होगा अभी फिलाल जब तक कि आपको पूरा कमांड ना हो जाए और जब तक कि मैं वो ट्रिक आपको ना बता दूँ तब तक यह चीजे आप पहले रेजिस्टर में लिख लेना और इसको देखते वे एंट्री करेंगे है ना तो हमने क्या क्या है अब देखो ना लाइबिलिटी भी फर्म की बढ़ रही है क्योंकि पेमेंट करना है और देखो यहां पर देखो यहां पर लाइबिलिटी का इंक्रीज करना हम क्या करेंगे क्रेंगे तो आपने क्या करना है इसको एंट्री में क्या करना है जी क्रे यह बाते अपने आप दिमाग में याद हो जाएंगी फिर आपको कोई दिकत नहीं आएगा इस जनम में क्या अगले जनम में भी आप चीज़े नहीं भूलोगे गरेंटी दे सकता हूं ठीक है ना आप एक काम और भी कर सकतो मैं आपको बता देता हूं आपको यह भी अच्छा रहेगा इस हांत में आप यहां पर क्या करो लिख दो एक्सपेंस बढ़ना डेविट गटन करेंट करेंट के चक्कू से लिखना चकू से हमारे टाइम पे एक मुवी आय थी अमिताब अचन की जिसमें अमिताब अचन के हाथ पे उसके कुछ लोगों लिख दिया था मेरा बाप चूर है तो चोर चोर की बात चोड़ों आप सब्सक्राइब कैसे गंदगंदी बात है तो फिर यह करो ना ऐस बोर्ड भी तो है रजिस्टर भी तो उस पर लिख दो हाथ में क्यों लिखेगा गजनी मुवी थोड़े हैं कि भूलेगा ऐसे लिख दो वही काम किया आव एंट्री में कर्वर्ट करते हैं एंट्री में कर् करूंगा अरे सेलरी आपका एक्स्पेंस बढ़े गया डेविट होगा तो पर बच्छे सेलरी अकाउंट डेविटेट कितने से यह आपका टेन थाउज और एकी लावरिटी बढ़ रही है लावरिटी पढ़ना क्या करेंगे क्रेइट आपका तो आप कहाई दाना टू एज अकाउंट तो एज अकाउंट अब कितने से टेन थाउज लो हमारी एंट्री कंप्लिट हो गई तो सेलरी अकाउंट डेविटेट टू एकाउंट बात खतम बात खतम हो गई हमने क्या क्या आपका सैलरी को डेविट किया एंट्री कंप्लिट हो गया एंट्री कंप्लिट हो पाता कंपनी में एक ही एम्प्लाई होते हैं क्या ताटा कंपनी में एक ही इंप्लोई होते हैं क्या नहीं सर नहीं टाटा कंपनी में लाखों इंप्लोई है लाखों इंप्लोई पर अगर टाटा कंपनी में लाखों इंप्लोई है और लाखों लोगों में से मालो हर एक आदमी का कुछ ना कुछ पेमेंट करना बकाया है मालो लाख लोगों का यहां पे पेमेंट करना बकाया मालो सब का दो दो अजार पांच माजार पे बकाया है तो मुझे बताओ ना कि क्या फिर जब एंट्री पास करोगे पेसे सैल अकाउंट बैइट तू लाख लोगों का नाम ए बीटी फिर सिता मतार और अग़र आपने लाख लोगों के नाम को लिखा तो तो जांब पूरा हो पाया आकसम्स इजन आर्ट कहा गया था बच्पन में अकाउंटिंग इजन आर्ट अकाउंटिंग एक कला है जिस कला कारी में हम बहुत तरीके से सारी बाते परजेट करते हैं पर बच्छे लाख लोगों के नाम को लिखो तो फिर कौन सी कला कारी होगी जड़ा बताओ सर कहना के चातो में बच्छे हमारे अकाउंट्स ने कहा है कि एक काम करो जी एक काम करो सैलरी एक्सपेंस से ठीक है रिकॉर्ड करो कोई रुकता नहीं है लेकिन ये जो लोग है ये जो आपका मिस्टर ए मिस्टर बी जो है आप प्लीज इनका नाम यहां पर रिकॉर्ड मत करो आप employee के नाम को मत लिखो जितने भी employee है ना जितने भी employee है उन सब का नाम इकठा करके आप इसको कह दो outstanding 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 यहनी की बकाया जो हमें पे करना है जी outstanding expense कौन से expense salary ना तो आप इसको outstanding salary कह दो मुझे यह हमें समझाया गया है अकाउंट कहता है अकाउंटिंग इजन आर्ट तरीके से लिखो लाख लोगों का नाम लिखना जनल एंट्रिमेट नोट पॉसिबल तो बेस्ट क्या होगा जी कि आप expense दिखा दो पूरा जितना आपका हुआ जितना benefit लिया और जितने लोगों को भी payment करना बकाया है जितने लोगों को भी payment करना बकाया है उनके नाम को लिखने के बजाए क्या लिख दो जी आउट्रिंग से लेकाउंट हाँ यह नाम किसको कर रहा है यहां पर employee को Mr. A को लेकिन हमने क्या क्या यह नाम लिखा तो मैं entry में क्या करूंगा आप ऐसी काटन को लिखने के बजाए हम लोग क्या करेंगे हम यहां पर यूज करेंगे outstanding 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 आपका salary ना तो outstanding salary outstanding का मतलब कि बकाया है बकाया है यानि कि हमें salary जो pay करना अभी बकाया है जो मेरी liability है Mr. A की वो इतना amount है यह नाम actually Mr. A को ही repetition करता है आप यह नाम लिखना perfect होगा accounting के अंदर में यहीं हमने अकाउंटिंग समझाए गया है सर ऐसा क्यों रहे हमने बूलता है जैसे के सोटा हूं कि ठोलने जाता हूं तो । चीज होना सौने की बात है लेकिन अच्छा व्हँंगने एक फुरा थो इसे प्रेंड होने को बुरा कहा यह BUT similarly अगर वाद ंअगर स्याली बया है तो आउस्य Vine से लिए अगर हमें लेंडोड को रैंट परे करना तो आउसरे ini अगर बकाया है तो जो इस नाम किया जी मिस्टर एक जगा पर हम इस नाम को यूज करें गे हमें अच्छा अकाउंटिंग लगेगा फिर सब्सक्राइब है कि अब हमेशा यही नाम दिखना पसंद करना आपको अच्छा लगेगा की ठीक है ठीक है लोग अब हम से मिटाते हैं पत bashकी हम लोग आप किसी भी बंदे का किसी भी राम का मौन का सोन का अप अकाउंट्स में नाम कब लिखोगे जब आगे उनसे हमें कोई करना यह जब लिन्देन ही नहीं करना तो फिर आदम उसका नाम क्यों लिखेंगे क्यों लिखेंगे बच्चे वही काम किया और मज़े की बात आपके लिए क्या हुआ कि आपका accounting general entry करने का पूरा रूल मैंने आपको यहां पर दिखा दिया पूरा रूल कि assets expense बढ़ना debit घटना क्रेट होगा capital liability income ठीक उल्टा हो जागा इनका मतलब revenue बार-बार में आदत है revenue को income बोलने का बड़ अब revenue समझना इन में से कुछ भी बढ़े का तो credit घटना debit होगा अभी अभी क्या करेंगे जब भी entry pass करेंगे मेरे साथ चाहे अकेले में तो कहीं दूर इसको अलग से लिख लेना और इसी किसाफ़ से इंट्री करना कौन से पांच वर्ड पर मास्टरी होना चाहिए इंडिस मिनिंग जो आप समझ रहे हैं और जो मैं आपको समझाने की कोशिच कर रहा हूं ठीक है ना तो आप जड़ा अब मैं और कुछ अज गसlex 1 एकाँल आपको संदल समझाता हूं लख मेरे साथ आज का एक्जाम्पल no 3 ब्लू से लिखो सथांगे नहीं बद्वंस्ति किसी से भी लिख सकते हैं क्या फ़र्फ셔서 पढ़ता है लोग मे ब्लेक से το लिख लिता हूं लो में लाट की ब्लैक से लिता हूं लो में अ आपका 1st April, अब मैं एक वर्ष की बात कर दूं क्या, मैं एक वर्ष की बात कर दूं क्या, नहीं सर अभी एक महने की बात करो सर, लो फिर कोई क्या फरक पड़ता है, पूरा वर्ष है, पूरा मेना उसी तरह के सेंट्री होगा, ये लेजे, टाटा कंपनी की हम बात कर रहे हैं आप यहां पे वो प्यारे बैच्चे जो इसका अकाउंट समिह रहे हैं, महीना कोन सा चलना आपका 1st April, अब मैं बात करता हू इस विल्दिंग का ये बिल्दिंग है, आपका ये विल्दिंग है इसका जो landlord है ước US 카ा मालिक उसका नाम है Mr. Ram आपका Mr. Ram जो है नब इसका landlord है मालिक जिसका अपका 40,000 पर मंत है मालो ये पूरा महिना आपका गुजर गया और इंड में आपका दिन आया अरेंड में आया और कहा कि या रेंड मुझे पे करो लैनलोड आएगा ना रेंट लेने के लिए सर हां सर हां आया ताटा ने कहा किया अभी रेंट नहीं है मतलब अभी पैसे नहीं है कुछ दिनों के बाद आना मैं पेमेंट कर दूँगा कुछ दिनों के बाद आना मैं payment कर दूँगा मुझे ये बताओ क्या टाटा ने payment किया नहीं payment किया क्या बोला आगे pay कर दूँगा मुझे बताओ आज expense record होगा कि नहीं होगा बोलो बोलो आज expense record होगा कि नहीं होगा सर होगा क्योंकि आपने इस एक मेने इस building को आपने यूज कर लिया अगर आपने इसके building को यूज कर लिया आपने services ले लिया तो सर यहां पर rent जो कि आपका expense है रेंट जो आपका expense है वो 40,000 से आपको increase करना पड़ेगा सर यह आपका expense है यह आपका expense है आपको increase करना पड़ेगा रेंट बढ़ा दिया मेरे बताओ ना कि क्या आपने इस 40,000 अपने लैंडोड को पे कर दिया नहीं पे किया अभी पे नहीं किया पे करना है कि नाम किसको लिखा राम लिखा लेकि मारे बच्चे मैंने कहा कि जब भी किसी को पेमिंट करना होगा In case of expenses, अगर expense किसी को pay करना है और अगर बकाया है तो आप उसके नाम को ना लिखना क्योंकि बड़े-बड़ी companies के कई सारे building होते हैं, पूरे world में कितने सारे building उन्हों रेंट पे लिया है, कितने लोगों के नाम को लिखेंगे, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग क्या करेंग कौन सा expense rent ना, तो outstanding rent account, ये नाम लिखेंगे, ये liability हमारी है, है तो हमारी liability, लेकिन धानकना और जड़ा बताओ, ये नाम किसको represent कर रहा है, तो राम को, लेकिन राम, शाम, मोहन का हम नाम यहां पर नहीं लिखते हैं, मरे बच्चे, सुनो, सुनो, फिर से बोल लाँँ, expenses कि क को अगर हमने पे करना है, और अभी तक पे नहीं किया, तो उसके नाम को लिखने के बजाए, उसके नाम को लिखने के बजाए, हम लोग क्या करते हैं, हम यहां पर लिखते हैं, आपका outstanding rent, outstanding selling, जो भी होगा, ये वो लोग हैं, जिनका हमें payment करना है, वो लोग, तो जराब क्या किया जाएगा, तो लिख दो यहां पर create, और इसी को आपको entry में convert कर देना है, इसी को entry में convert कर देना है, बोलो जरा, rent यानि कि आपका बढ़ रहा है, rent आपका बढ़ रहा है मेरे बच्चे, तो rent account को आप क्या करेंगे, debit करेंगे, expense है, expense बढ़ना debit आपका, और वो राम जिसको payment करना है, liability, राम के बजाए हम क्या लिखेंगे जी, to outstanding rent account, outstanding rent account, अगर दुनिया वाले आप से पूछ दें, क्या रही है, आपका बढ़ना liability है, यह कौन है, तो कहना कि राम है, लेकिन राम को लिखने के लिए सर ने इसलिए मना किया, क्योंकि companies बहुत लोगों के साथ deal करती है, बहुत लोगों की building वो किराय पलेती है, तो कितने लोगों के नाम को entry में दिखाएगी, इसलिए में इस तरीके से entry पास करते हैं, यह accounting में अच्छा लगा, accounting agent art, अगर कुछ भी समझ में नहीं है, रिजन तो बोल देना भया, accounting agent art, एक कला है, वो कलाकारी में हम ऐस जन्धीर कपूर, जन्वीर कपूर सब के नाम खतम हो जाएंगे, आज के बाद एक ही artist को लोग जानेंगे, और उस सिर्फ आप हैं, उनसे बड़े कलाकार, अरे उनसे छोड़े कलाकार थोड़े हैं, वो अपने फिल्मी दुनिया के कलाकार है, आप accounts के कलाकार हो, accounts के आट क आजाएगे वहाँ पर, भर जाएगे आपसे आटोग्राफ लेने के लिए, विश्वास नहीं तो देख लेना आप वहाँ से, आएगी दुनिया, आएगी, तर आपके पास आती है, कहां आएगी, बताओ इस रूम में क्या करूँगा, एक, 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 मुझे कुछ कोई नही करता है, जिससे में बाते कर लूँ, एक नहीं बचे, कुछ नहीं यहाँ पर, कोई नहीं है, अकेले बस बरबढ़ाय रहता हूँ, यहीं जिन्द की मेरी बन चुकी है, क्या करो, मन करता हूँ कि कोई मेरे सामने यहाँ बैठे, उससे बात करूँ, लेकिन कोई है नहीं है, काला सा, जो मुझे देखते रहता हमेशे आपको यहां पर, एक शब्द यह हिलता नहीं ना बात करता मुझे, कल्कुर्टर मेरे पास है, कल्कुर्टर मेरे पास है, ऐसे ऐसे कल्कुर्टर करते रहता हूँ, कोई नहीं मुझे बात करने वाला, हाँ मेरा एक छे मैने का हमावना उसको मैंने तो अकाउंस पूरा पूरा काउंट्स इख दिया एक चीज जी जहानता है कि चामने वह शिए मैंने लेता है मैं ःतल और उसको एक बार इशारा करता हूं वह था Пट्स आलकर कर दिखा capital liability और revenue का बढ़ना क्रेट घटन डेविट होगा सर बात समझ में आगी आपने ये भी कहा कि जिस आदमी से अभी रिष्टा आगे होगा जिस से रिष्टा रखना पड़ेगा क्योंकि अगर हमने payment नहीं किया है तो हमें उसका नाम लिखना पड़ेगा अगर हमने payment कर दिया तो उस इनसान के नाम को हम record नहीं करेंगे clear यहां तक सर हां सर तो मेरे बच्चे आज ना आज मैंने क्या क्या actually आपको assets expense का meaning बता दिया assets का बढ़ना assets का मतलब क्या होता है जिसका benefit आपको future में मिलता है expense का मतलब क्या जिसका benefit आपने already enjoy कर लिया है वह हमारा expense आपका होता है expense आपका होता है चलो मैं अब सुना क्या बोला मैंने assets expense का बढ़ना डेविट घटना क्रेट गटना क्रेट और तीन नाम जो दुसरा दिया कम लोग होते हैं बहुत कम लोग आउसी process में अब मैं आपको इनके साथ कुछ application को दिखाता हूँ और पहले मैं capital के साथ कुछ बाते आपके साथ करूंगा capital को लेकर आपका आई जड़ा आप लिखेंगे मेरे साथ यहां पर एक्साम्पल आपको इहां लिखेंगे क्या फरक पड़ता है अच्छा यह बाता दो हो सकता है कि आपकी स्कूल में general entry को पढ़ाने के पहले वह accounting equation सिखाएंगे कुछ कि आपको नहीं शिकना वह अपने अपने अप हो जाएगा मैं आगे आपको इसको में सम्झा दूंगा लेकिन आकाउंटीं को जिस step में सिखना है ना वह यह step मैं को सिखा रहा हूं अब ध्यांद क्या होने वाला यह आप मैं आपको यहाँ पर क्योंकि यह यह कैटिल के वारे में आपको यहाँ पर एक बैलन्सिट दिखाता हूं मैं नहीं पिछले के पिछली क्रावस में बाते कि थी सर्म किशले के पिशली के पिशली क्लासु में मिये लुक्त थी सफिर्फ है अभी आप समझना जहांप emphasize assets जो है business के business का क्या नाम है Tata Tata के जो assets है Tata के जो capital है और Tata के जो liabilities हैं हम उनकी recording करते हैं ठीक है ना मैं यहां से आपको capital liability का मतलब बताना चाहता हूं आपको अभी balance sheet नहीं पता की balance sheet actually होता क्या है मैं आगे बताऊँगा अभी समय आने दो lodge लेकिन आज इतना ही समझ लो जहांपर business के capitalize किइतने हैं, business के capital कितने हैं, business के liability कितने उनके बारे में हम recording करते हैं अब सुनो ना सुनो ना यह देखो मैं आपको कुछ बना रहा हूं आप देखो मेरी handwriting बहुत अच्छी है ऐसा मत समझना जर्था यह कौन है जरा बताओ ये कौन है जरा मुझे बताओ ये कौन है अगर आपने बता दिया तो अभी के अभी आपके पास आऊँगा और खुब सारे चोकलेट को खिला कर फिर मैं आपके पास से वापस हो जाऊँगा बताओ ये कौन है बताओ ये कौन है सरी एक लड़का है ना ना ये है क आपको कुछ पता नहीं चलता यार इतना अच्छा ड्रोइंग मैंने बताया यह है रतन टाता रतन टाता कर रदन डड़ने कोने का मालिक आफ लूट मालिक है बैठा में मुद्देय प्यारों मालो टाटा एक फर्म है और उसके मालिक कुन है रतन टाटा मैंने मैंने कई बार आपको कहा है ऐसे ना दिखो मैंने कई बार कहा है कि जिस दिन रतन टाटा ने टाटा कंपनी की शुरुबात की रतन टाटा अलग हो गया टाटा अलग हो गया सेपरेट एंटिटी फर्म की एंडिटी ओनर से अलग होती है और हम सारी बात है किस के लिए पढ़ रहे हैं फर्म के लिए पढ़ रहे हैं टाटा कंपनी के लिए कहा था मैंने आपको पिछले के पिछली क्लास में शायर जब कैपिटल लाबिटी का मतलब सब्सक्राइब बाते मैंने कई वर आपसे डिसकुस की हैं तो यह कोई नई बात आपके लिए नहीं अब आ रही है सुनो ना अगर मानलो रतन टाटा ने आज ही टाटा को स्टार्ट किया और रतन टाटा ने इस कंपनी में क्या किया इस कंपनी में क्या किया मानलो पांच लाग रुपे दिया बिजनेस में इन्वेस्ट किया पांच लाग रुप फाइव लेक्स मालो बिजनिस में क्या क्या उस ने लगाया तो बताओ बिजनिस में क्या आया बोलो बिजनिस में क्या आया फिर कैश आया अरे अगर ओनर पैसा बिजनिस में लगाएगा तो कैश ही तो आएगा भूल गे क्या मेरा कैश कहा चला गया मेरा cash कहा चला गया ये रहा वो cash ये रहा वो cash अगर मालो आप owner हो और मैं ये company हूँ तो आप ने, owner बिजनेफ में क्या डाला cash डाला, पैसा है, पैसा cash डाला पर बचे अगर ये इस company में invest करेगा तो business का क्या बढ़ेगा, cash बढ़ेगा कैष कितना बढ़ गया 50000 मालो 50000 दिया लेकिन मेरे बच्छे में पूसे बशक्शे में प क्योट talks कर दो आकाउंस पूछेगा कि यह 50000 आपके पास कहां से सर क्यों पूछे गा कि आप एक अलग पर्सन और इस आपके पास जो भी सुछ आएगा आपको बताता नहीं होगा, मैं आप की बात करता हूं, जब आप परोसी को खुल कर आते और परोसी के घर से, मान लो च्रोली करते हों, तो परोसी के घर से आते हैं, तो कई पके पापा पुछते नहीं कि कहां से ला आ रहा हैं, हम बताते हैं कि हम वहां से लेकर हैं वहां से लेकर हैं चोड़े नहीं बताते हैं आपको पापा को बताना पड़ता है क्योंकि आपके पास मुख है यह मुख से जो है आप उनको बता सकते हो कहां फर्म का कोई मुख है जरा बताओ टाटा का रतन टाटा का मैंने मुख देखा है टाटा का मूह नहीं देखा तो टाटा के अकाउंटेंट को इनके पास जब भी कुछ आएगा ना तो इनको लिख कर बताना पड़ेगा लिख करके आप कहां से लेकर आए बताओ जड़ा टाटा के पास जो पांचलाक रुपे आया यह किस ने दिया उनके ओनर न दिया ओनर को ही थोड़ा रिसपेक्ट देते हूए हम यहां पर क्या बोलते हैं जी कैपिटल आपक kitty फाइफ लेक्स का मवन्ट आप पांच लाक मेरे बच्चे आपका ओनर को थोड़ा रिसस्पेक क्या बोलेंग आपक्य आपका जैसे आप अपने पापा को पापा पापा कुत का्वा में क्या आया कैश आया कैश आपका बढ़ गया कैश बढ़ गया और साथ ही साथ क्या बढ़ गया जी एक एक पैसा किस ने दिया और ने उसके नाम से करना पड़ेगा जिसको हम कैटल बोलते हैं दुनिया वाले कहेंगे कैटल का मतलब यह होता है वह होता है छोड़ो ना उनकी बात बात से बितनी है कि कैटल के आजी कि बिजनेस में जो पैसा आया किस ने दिया और तो उसके नाम से रिकोड़ करो हमने क्या क्या इसको बढ़ा दिया अब हमें एंट्री करना है हमें जर्नल एंट्री सीखना है बोलो जड़ा कि कैश आपका एसेट से बढ़ना क्या करोगे गरोगे तो मुरं पर बचे कैस का बढ़ना जनल एंट्री में क्या करेंगे डिवीड ओध्रेंगे और सुनो ना और बिजनेस का बढ़रा है तो बताओ बिजनेस में कैटल का बढ़ tahu यहां देखो यहांद इखो यहां देखो वो तो entry में आप यहां पे cash account को आप debit करेंगे, कितने से 5 lakhs रुपे, पांच लाख रुपे से cash को बढ़ा दो, और क्योंकि यह आपका capital भी बढ़ना बचे, ओनर का नाम को भी लिखना पड़ेगा, तो capital बढ़ना क्या किया जाए? तो आप क्या बोलेंगे, two capital account, two capital account, पांच लाख रुपे, सरिक बाबत हो, मैं यहां पे रतन टाटा, लिख दो तो कोई दिकत होगा, क्या? नहीं दिकत होगा, नहीं दिकत होगा, लेकिन तब जब आज से अपने पापा ममी को आप नाम से पुकारना शुरू कर देना, आप प रिस्पेक्ट देते हैं, तो यहां भी ओनर को रिस्पेक्ट देना पड़ेगा, ओनर के नाम को लिखने के बजाए, आपको वहां पे उनका capital word लिखे, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है न, तो आपने क्या क्या यहां पे entry बने गया, जी, cash यानि की assets बढ़ गया, यहां देखो, मालो टाटा कमपनी को एक building चाहिए, टाटा कमपनी निट्स बिल्डिंग और बिल्डिंग टाटा परशेज करने के बजाए, यह जो रतन टाटा है न, वो अपने घर की building business में डाल दिया, रतन टाटा ने जो उसका अपना building था, वो business के नाम पे डाल दिया, य assets बढ़े गया, कोन सा assets, building, building आपके पास, कितना बिल्डिंग जी, मालो, building 20 lakhs का है, मालो, building 20 lakhs का है, मालो, building 20 lakhs का है, बथाओ, टाटा के पास, juh 20 lakhs का building आया, यह building, किस ने दिया, बताना तो होगा, owner न दिया है, तो मुड़ा टाटा का building बढ़ा, क्योंकि यह ओ nights Кप्वर बढ़ाना पड़ेगा बढ़नकार मतलब अरड़ के कॉंट्रीबुम्या में कैपिटल को बढ़ा दुगा कि अपको कितने से बढ़ाँ डहीं ग Ό Scripture 20 लेक्ट — यान्नि टो बढ़ा दूँगा और एक हमारा क्या जी capital बढ़ गया मैं लिदेता हूँ यहां पर building बढ़ा और capital बढ़ा सर capital यहां भी यहां पर मैं समझा रों बचे यह अलग point था यह अलग point निकल क्या रहा है तो आपने यहां पर क्या करना है बेखे डिंच और capital बढ़ गया तो आप टो है यह of praying करेंगे और the पर क्या बढ़ा बिल्दिंग डेविट करो हैं दुसरे में बढ़ा है जो भी ऑंट्रिबूट कर देगा fill जो बात में इसको नोगी एक्जाम्पल मनें एक करा दिया अब मैं मैं आपको अब हम सोचने पर मजबूर करूंगा आपको पसुचना मेरे साहब लिखिए यहां पर पांच पर नमबर Ray एक्जाब्बल नंबर फब लिखिंगा अपर हां प्पे मेरे साथ सोचेंगे के सोचेंगे हमें मेरे साथ varying बच्चे क्या कहता कि ओर जो जो मालिक है इन्वेस्टेट उसने बिजनेस में इन्वेस्ट किया इन्वेस्टेड रुपेज फाइफ लेक्स कैश बिल्दिंग बिल्दिंग वर्थ रुपेज वर्थ रुपेज टू लेक्स टू लेक्स एंड फर्नेशर रुपेज वन लेक्स हमें इसकी एंट्री पास करना है एंट्री बनाना है मर वच्छे सुनोना सुनोना आपसे बात कर रہा हूँ बताओ जड़ा बिजनेस में क्या-क्या बढ़ा है स्क्रावास बिल्दिंग बढ़ा है और बंचेट्स बढ़ा है तीनों बढ़ें एसे वाधिस यह बढ़ना डेविट्स करेंगे अरे कोई भी ऐसे बढ़े गया तो डेविट करेंगे है ने बच्चे तो मैं क्या करूंगा मैं अपनी एंट्री में मैं अपनी एंट्री में यहाँ पे तीनों का बढ़ना डेविट होगा तो कैस अकाउंट को आप डेविट कीजिए कितने से कैस्ष बढ़ गया 5 लैक्स रु बढ़ गया जो भी कुछ बढ़ गया जो भी कुछ आप उसको डेविट करो ये तीनों चीजे बिजनेस में आ गई 6 lakhs कम आउट आपका 6 lakhs और सुरी कितना हो गया 8 lakhs 8 lakhs बोलु ना ये 8 lakhs जो बिलिंग में आज आ गया क्या इसके बदले में हमने कुछ पेमिंट किया है क्या राट लाख जो आया यह तो कैश आ गया। यह बागओ अगया। यह जो आया बिजनेस में यह किस ने दिया है। कर और गोर के नाम से चैक्ट्ड, स्वाइड में थे मि補िक और। और को बता हम किस नाम से रिकौर्ट करते हैं PayPal बतायी बिज्नेस के बढ़ा इसेया है। क Dus owner का जना पाली है कैजिने क्रेद्थ के बढ़े अग olması एफ़ ऑब करें क्रेड़िट तो अप यहाँ पर क्या भोलें जी तो लिखिंछ यहां पे टुप the अकाउंट कितना मेरे बच्छे एट लैक्स रुपीज हमेश्चा हर एक एंट्री में डेविट और क्रेट बराबर आएगा यह पक्का है क्योंकि डूल आस्पेक का यहीं मतलब होता है कि डेविट जो है मस्ट बीक्वल टू क्रेइट आपका क्योंकि जब कोई आना जाना रि रिकॉर्ड होगा तो टैली तो करना ही करना है यह कोई बहुत बड़ी बात हो रहे हैं यहां पर बाते आपको रिकॉर्ड कर दी तो ओनर ने इन्वेस किया पांच लाग कैश बिल्डिंग आपका दो लाग का फुनिचर एक लाग का तो यह तीनों एसेट बढ़ गया सोचने के लिए कुछ बचा सोचने को कुछ नहीं बचा और बाते हैं सोचने वाली तोड़ी और अची एंट्री बनेंगी लेकिन अभी तो मैंने काहें कि आपको उतना ही सोचना है जितना सर आपको बोलेंगे उस से ज्यादा भी नहीं उसे कम भी नहीं तो आlim mondo पांच मे मैं आपको बताता हूं कुछ और बाते लेकर आता हूं मैं शिक्स पॉइंट में आता हूं और फिर से मुझे एक बैलन्षिट आपको दिखाना है सर बैलन्षिट आपने पढ़ाया नहीं सर अभी तक मैं मुझे पता है बच्चे यह आगे का पॉइंट है लेकिन समझो ना बैलन्षिट में आपको बाते कैसे निकल के आती हैं बागी बाते हैं हाँ अजल्ब बताओ मैं किस कंपने किस फूर्म की बात कर रहा हूं तक मुझे बताओ मुझे बताओ इसका माली कॉन है यह एदेखो बी ओय बो व फोर मालिक मैं बनाऊव गा यह इसके बैल है रतन ता तक के यह उसका चेहरा है और बहुत प्यरा लगा देखने में मुझे आपका रतन टाटा ठीक है ठीक है ठीक है पता है पर बच्छे टाटा कंपनी को अब रतन टाटा से जो लेना था ले लिया जितना कैश आना था बिल्डिंग सब आ गया अब उसके बारे हम बात नहीं करेंगे अब क्या हुआ कि टाटा कंपनी को आज अशेंट आज के डेट पे 10,00,000 की रिक्वामेंट है तो क्या आप और आप सेम हो क्या नहीं कानुन के लिग हो आप अलग हो आप अलग मैं इनके बारें बात करता हूँ अगर टाटा कंपनी में यह पैसब नहीं लगा सकते हैं तो मुझे टाटा कंपनी बैंक से लोन लेगी बैंक से लोन लेगी जिदा बताओ अगर टाटा कंपनी ने यह दोखो आपका HDFC bank यह HDFC bank है HDFC bank और Tata company गई HDFC bank के पास बोले कि bank भेंग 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 हमें 10 लाका लोन देऊ ना बैंक ने इनका record देखा यह कंपनी तो अच्छी है profit कमारी कोई बात निनी रहुआ 10 लाका लोन देने को त्यार हो दे दिया लून बच्छी अगर टाठा कंसे ने द morality के पास क्या आया अगर टाठा कंपनी टाठा कंपनी को अगर मा लो यहां पर तो बताओ इनके पास क्या आया क्या म norma तो पैसे तो जो है उसमें आपका कैश यहां पर बढ़ जाएगा कितना जी मान लो 10 लैक्स 10 लाक रुपे से 10 लैक्स रुपे मुझे बताओ जब टाटा कंपनी के पास कैश आया 10 लाक रुपे तो अब यह 10 लाक रुपे कहां से दुबारा बताना पड़ेगा रिजन तो बताना होगा से लेकर आएं बताओ यह टाटा के पास जो पैसे इस पार आये है 10 लाक रुपे क्या यह पैसा ओनर ने दिया क्योंकि मुझे बैंक वाले ने दिया बैंक लोन आपका दस लाग क्योंकि दस लाग से आपकी लैविटी बढ़ गी हमें उस नाम को बताना होगा कि कौन से लैविटी about बढ़ी है तो हमने क्या बूल दीया यह तो बैंक लोन लिख दो रहां या लिख दो loan from bank आपकी मर्जी है नाम कुछ भी दो लेकिन रिजन बताना पड़ेगा अगर आपके पास कोई पैसा आया अगर पैसा आया किस ने दिया जी बैंक वाले ने उसके नाम सरी कौड करो तो हमने क्या कह दिया आपका bank loan ठीक ना ध्यान दो यहां पर क्या हो रहा है म बढ़ रहा है तो आपका एक तो यहाँ पर क्या हो जी ए सट बढ़ रहा बताओ एशुक का बढ़ना क्या करें अब ठीक मुझे द विगार यह लावि मेंक जो रूड capital के साथ है सेम रूल आपका लाइबिटी के साथ है साथ है capital बढ़ना क्रेट तो लाइबिटी बढ़ना भी क्रेट जी और वाइसे वरसा तो बताओ एंट्री क्या बनेगा हमें कैश को डेबिट करना होगा करो यहां पर आप लिखे पर लेकी तरह साथ cash account आपने यहां पर डेबिट कर दिया कितना माउंट है आपका 10 lakhs दस लाक रुपे आपका 10 lakh और देखो लाइबिटी में कौन सा नाम है जी बैंक लोन तो बैंक लोन जो लाविलिटी है लाविलिटी बढ़ना क्रेड किया जाएगा तो लिख दो यहां पर टू बैंक लोन के जगा पर अगर हमने लेकिन जिनली अकाउंट से बैंक लोन के नाम के चाहिए लिख देंगे इसे कुछ भी नाम कोन्सी बड़ी बात है आई बात समझ में कैश बढ़ गया डेविट करो लोन बढ़ गया क्रेड करो खता हो गया यह तो एंट्री जिसी को thành education कि मैं हमारा हvantage सब्सक्राइब करें लेकर नियुक्ति आपके साथी सब्सक्राइब होकी मुअ त aprme ढ़ेंग सब्सक्राइब ने बने है और कि आपका इसको मिटाओंस्त किसा सब्सक्राइब मेरे सब्सक्राइब लिखेंगे आप फर्म एरेस्ट एरेस्ट करना मतलब लेना फर्म रेस्ट लोन लोन ओफ रुपेश थर्टी थाउजन 30,000 फ्रूम फ्रूम बैंक आपने बैंक से क्या किया है 30 लाग का लोन लिया मुझे बताओ अगर ऐसा होता है अगर ऐसा होता है तो मुझे बताओ पहले यहां पे कि फर्म का क्या पढ़ गया सब लोन लेंगे तो cash बढ़ेगा पैसे ही तो आएंगे इस वभाविक सी बात है प कैश बढ़ गया मेरे बच्चे कैश बढ़ गया और हाँ जब पैसे आपके पास आएंगे तो आपको नाम देना होगा कि पैसे कहां से हैं यानि कि आपकी लाबरिटी कहां से क्रेट हुई तो लाबरिटी का नाम किया जी बैंक लोन तो आप यहां क्या करेंगे बैंक से बैंक पार मलती से गे और यह कंशुड़ का मतलब क्या होता है उतंuks हमारे पास आया है अगर यह यह ओनर देंगा करने बाहर टेंगे नाम के प्रटी जो दो यार दी게 ओने दिया और सुनो ना में उनर करना है जाना बता एक इंक्रीज होना सिम्ट का बरना क्या किया जाएगा जाएगा क्यों भुग साथ कंवे तो अपने का बोला कैसम बढ़ गया कैस्ट वर्येट के लिचे लाव टीछ को देविट की जिए केस्ट अगाउंन्ट डी-ार याराई के डेविट और वे देविट कर यह बना पूंट तू लिखेंगे तू बैंक लोन अकाउंट आपका यहां पर प्रेयट हो गया, अमांट कितना वर बच्चे 30 लैक्स और यहां पर 30 लैक्स लेज़े हमारी एंट्रिज यहां पर कंप्लीट हो गई, Ranch to bank loan account कुछ आउट इसकेंदर में नहीं सर नहीं यह ठीक है और सुर समझाओना सर और समझाओना लिखो ना लिखो ना फिर एक्जाम्पल नेबर एट आपका एक्जाम्पल नेबर एट कहता है इस वर आपका और दूजार मेंगिओ मैंग कार्व जाओन उनत्र छuu जांए तक पना है तक मैं आपका। प्रेसे भीक्ट मैंग रॉपेश दोफिश कि कड्योन यह झाणना वर नार गाओनान要 लिखो पनात्ति दो नेपका। deposed into bank ध्यान से अब हम थोड़ा सा ज्यादा सोचना शुरू कर देंगे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है यहां पे कि बहुत बहुत गहराई में जाकर सोचना होगा जिरा सुनो firm ने एक loan लिया है राम से पांच लाक रुपे बताओ loan लिया तो क्या आया हमारे पास पैसा loan पैसा ही तो आएगा मैं मेरे एक दोस्त राम उसे मैंने 5 लाग का लोन लिया तो क्या मेरे पास आया पैसा आया कितना पैसा आया जी 5 लाग बता वो 5 लाग मेरे पास cash पड़ा हुआ कि बैंक में चला गया बताओ जरा कहता है कि यहां ऐसे कर दो and immediately यहां जोड़ दो आप एक लाए एक वर्ड इमिडेटली उसी वक्त immediately कहता है कि same was deposited into bank उस पैसे को मने बैंक में जमा कर दिया जो राम ने मुझे पैसा दिया था उस पैसे को मने कहां जमा कर दिया बैंक में इस बार आपका जो बढ़ा है वह कैश बढ़ा की बैंक बढ़ा इसका ultimate impact बताओ आप पैसा आपके पास कैश के रुप में पढ़ा हुआ है या फिर बैंक में सर बैंक में है तो मेरा बैंक में रखा हुआ पैसा बढ़ जाएगा प्लस करेंगे बैंक में कितना जी 5 यहां पे यहां पे आपने लोन लिया है ना मतलब राम हमारी लावरिटी है बच्चे क्या नम है राम तो कोई बात नहीं आप यहां क्या करेंगे आप बताएए आप क्या लिखना पसंद करेंगे सर हम लिखेंगे लावरिटी बढ़ रहा बच्चे लोन लोन फ्रॉम राम loken room from rang LOIGN from rang 2 round closing 2 कुछब Bana लेक Hug illustrate दिखाना पड़ेगा 5 लाग फे делать कि मैं मेंचे द्धान सुनना यहां पर कुछ केमरा हिला नहीं आपका यहां पर जो बैंक बंड़े गया हमारा देक से बैंक हमारा एसेटिस है और लोन फ्रों म पर आम कुछ भी नाम लिख सकते हो बस यह द्यान अखना एसेट का बढ़ना हम क्या करते हैं डेविड करते हैं लाविटी का बढ़ना हम क्या करते हैं क्रेड करते हैं तो बोलो आपका एंट्री क्या बन जाएगा अगर हमारा एसेट बढ़ा है बैंक तो मेरे बचे जनल एंट्री मे bank account को आप यहां पर बढ़ा देगे कितने से 5 lakhs और क्योंकि आपकी liability बढ़ी है तो आप क्या बोलेंगे कौन सा नाम है? loan from ram तो loan from ram double entry system में आपको बताना होता है कि जो 5 lakhs आपके पास आए हैं bank में वो कहां से आए तो ram से loan यहां देखो यहां देखो यहां देखो यहां देखो आया क्या? पैसा आया bank में bank में पैसा आगया कहां से लून from ram double entry रिजन बताना पड़ेगा सब कहां से आया ठीक ना तो आपको सिर्फ एक ही काम करना है एक तो क्या आया क्या गया दूसरा उसको काम खतम हो गया यह भी point में आपको समझा दिया यह भी समझा दिया आप देखो आज तो हम लोग बहुत जब जब मास्टर हो चुके हैं आज तक अभी तक हमारा assets का command हो चुका expense का हो चुका capital का हो चुका liability का revenue अभी हमें आगे की बात करनी है पहले आज हम चार वर्ड को proper तरीके समझने कोशिच करते हैं मैं इसको मिटा दू सरहासर मुझे पता नहीं क्यों मन कर रहा एक बहुर tough entry सोचने का बहुर tough entry देखते हैं देखते हैं वह entry जो अब लिखने वाला हूं कि क्या हो हमें समझभा रहा एक बात मैं पहले बता दू अभी किसी बुक को आपको बीच में रेफर नहीं करना किसी बुक को जबता कि मेरे सारे कुंसेट करते हूं मैं अब आपको थूड़ा एक गंदा entry दिखाता हूं लिखी मेरे साथ यहां पर example number nine अगला आपका कैसे लिखू मैं कैसे लिखू हूँ, कैता है कि, ओंर मजा नहीं आ रहा है, मजा नहीं आ रहा है, ऐसे लिखते हैं firm लिखे यहां पर, firm, took, loan, sorry, took, रुपेश फाइफ लग्स, रुपेश फाइफ लग्स, रुपेश फाइफ लग्स, loan, loan, from bank, from bank आपका, अरे, firm ने, firm ने क्या क्या, 5 लाग का लोन लिया, राम से, and 2 लाग का लोन लिया, बैंक से, ठीक है न, बताओ जड़ा, ये 5 और 2, कितने रुपेश होगे, 7 लाग, बिजनिस में कैश कितने आए होगे, 7 लाग, तो मुझे बच्छे, ये दोखो, जब हमने loan लिया, तो एक तो, बिजनिस में cash बढ़ेगा, cash आपका बढ़ेगा, कितने से जी, 7 लेक्स से, बीना किसी doubt के, क्योंकि ये भी पैसा cash आया होगा, ये भी पैसा cash आया होगा, तो 5 लस तू कितना होगे, 7 लेक्स का मांट आपका, इतना हमारे पास आ गया, ये हमारा assets गया जी, 7 लेक्स से, बताओ जरा, यहां देखो, यहां देखो, 7 लाक रुपे cash आ चुका है, आप बताओ, ये 7 लाक जो cash आ चुका है, ये कहां से आया, कहां से आया, तो sir, region में आप कहना कि 5 लाक रुपे हमें किसे ने दिया है, जी, राम ने दिया है, और 2 लाक रुपे ह हमने किसे लिया बैंक से यानि की जब इसका रिजन रिकॉर्ड किया जाएगा तो आप को गए कि यह लबिटी लोन प्रॉम किया नम उसका राम राम से लोन हमने कितने का लिए जी 5 लेक्स का इसे यह हमारी लेटी है हमारा obligation है हमारा कर्ज है liability मतलब क्या कर्ज जो हमें पे करना है और साथ हमने एक loan लिया है loan from आपका bank हमने bank से एक loan लिया है कितने का जी तू लेक्स का यह भी हमारा क्या है बच्छे liability liability है अगर owner contribute करता है तो हम उसको आपका यह बढ़ना यह दो को एक बढ़ना क्या करें गए डेविट करें गे जो आपका capital liability है liability जारा बताओ लाविटी भी बढ़ रही है कर्च बढ़ना बचे क्योंकि जब पैसा आएगा तो कर्च भी तो आ गया यह बढ़ना क्या क्रेड करेंगे तो यह भी क्रेड होगा और यह भी हम क्या करेंगे क्रेड करेंगे दोनों आपका तो पताओ entry क्या बनेगा entry क्या बनेगा सुनू धोध्यान से cash बढ़ गया तो entry में आप यहां पर cash account को आप debit कर देदेजी कितना cash आ गया seven lakhs come out, seven lakhs cash आ गया वर पच्छे five lakhs के से बढ़न cheaper 3 Ridertwo लोव फ्रों फ्रों राम कितना आपका 5 लक्स यह हो गया और लॉन फ्रों बैंक तो टू लोन स्रों बैंक आप बैंक लोन भी लिख सकते हो आपकी मर्जी बट लोन दिखाना ले कीविछ 대한 loan हमने लिया है तू लैक से यह भी बढ़ गए आपका खतम हो की बात आपको अगर नाम लिखना है अगर लगता क्या यह नाम मुझे ठीक नहीं लगता तो आप इसके जगह पे आप ऐसे भी लिख सकते हो रामस loan राम से हमने क्या किया जी लोन लिया है और इसको हम चाहें तो ऐसे भी लिख सकते हैं बैंक लोन आपकी मर्जी है नाम कुछ भी लिखो फरक नहीं पड़ता आपको तो एंट्री करते समय ये सिर्फ समझना है कि आपका बढ़ना घटना जो होता है हम अकाउंटिंग लैंग्वेज में डेविट क्रेट नाम यूज करते हैं एसेट्स और एकस्पेंस के साथ डेविट बढ़ना घटना क्रेट ठीक उल्टा अगर वह कैपिटल लावलिटी इंकम है तो बढ़ना क्रेट और घटना डेविट कहा जाएगा आई बात समझ में बा हम इंग चारों पे बहुत हद तक मास्टरी कर जुके हैं बहुत हद तक पूरा नहीं अभी तो बहुत सारे एंट्री सिखाऊंगा एक बार एंट्री सीख गए पूरा तो फिर तो दोर लगाना शुरू करेंगा काउंट्स के अंदर में हार्डली कोई वच्चा आपको पीछले दो-तिन क्लास में उसका प्रॉपर रिविजन करके ही आप क्लास में बैठेंगे अगर सचमुच में आप सिरियस हैं लाइफ को लेकर तो कि हमें कुछ आगे बनना है अगर आप और भी अच्छा है कुछ बाते पहले कि भोल चुके है मेरा तो वीडियो को पीछे र आगे कॉंटिनू करूंगा विट कॉंसेप्ट ओफ रेविनू इन जनरल एंट्री जब दक आप सबको बाइबय टाटा बाइबय टाटा बाइबय टाटा थेंक यू बच्चो थेंक यू जी